बजेट मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि मध्यमबर्ग का जात्र ध्यान नहीं रखती है सरकार है तो मध्यमबर्ग को पांस लाक रुपे जो किया गया है तो बहुत ही बढ़िया कदम उठाया है नोंने कहेंदर सरकारने देश की जनता का सारवणगे की विकास के लिए बजेट पेश किया है नो भूतो नो भविश्ती पृदान बंदि निरंदर और मोधी और भाजपा सरकार NDA प्रफिया सरकार ने जो बजेट पेश किया है देश का समाज का छेवाडा का आदमी हमारे किसान जो देश का अनन पकाता है उनको लिए और मजमुर के लिए बढ़िया बजेट है बजट बिल्कुल बाइलेंज है जो भी मिडिल आप मिडिल फैमिली है इनके बारे में लोग जादा ध्यान नहीं देते थे और मैक्सिममम पॉपुलेशन इन ही के और इंडिया को राइज करने में इन ही कहां थे सबसे जादा मेहनत यही करते है और इनको अल्टिमेटली कुछ नहीं मिलता था और इसका ध्यान रखके मोदी जी ने बहुत-बहुत इहसान किया है मिड करने लिया है कि उसके लिए कि सारे देश के किसान उनके आभारी रहेंगे आज देखिए बहुत अच्छी तरीके से फानेस मिर्स साहब ने एक किशानों के लिए दो एकर से कम जमीन जिनके पास है उनको मिनिम्म 6,000 पर शाला उनके खाटे में दे जाएंगे बैंके दौरा बहुत अच्छी खबर है किशानों के अंदर जो एक रोस था जो किशान को एक बारती जंदा पार्टी की विचार शेली को जो से दूर अखने कोशिश की जा रहे थी विपक्स हमेशा एक मुद्दा करता था किशानों से दूर पार्टी है लेकिन हमारे इंदुस्तान के बहुत शंदर तरी से पेश क्या गया है बहुत बढ़िया बजट है इसमें ठेले वाले मजदूर जितने भी है किसान है उन सब के लिए एक लाबदार और फाइदा का रख बजट बना हुआ है सारे मध्यमपर्गी सारे गरीब और जो भी है इतने भी वो मोधी इस्थात आने के तियार है 2019 में उनका जोर्दा समर्चन से फिर दुबारा परदानमंत्री बनेगा अगा कर दो